हेलो दोस्तों, वेलकम टू exampur. हमें exampur कलम से क्रांति। मैं पुलकित एक बार फिर से आप सबका आपके अपने परिवार exampur में हार्दिक स्वागत करता हूं। तो आप सभी साथियों को नमस्कार, आदाब और सत श्री अकाल and very very good morning to all. और दो मिनट क्लास लेट हो गई, उसके लिए सॉरी यार, ठीक है। तो चलिए, तो जल्दी से आप सभी लोग प्लीज़ इस क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए, जितने भी आप यूपीएसआई के, यूपी कांस्टेबल के स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि ये जो क्लास है आपके ये UPSI as well as UP constable दोनों के लिए ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है, ठीक है। तो इस Reasoning के सेशन को उम्मीद अनुसार आप सभी लोगों ने शेयर कर दिया होगा, और अगर अभी तक शेयर नहीं किया है तो शेयर कर दीजिए, क्योंकि इसमें हम पढ़ रहे हैं UPSI 2017 वाले पेपर। इसमें हम सॉल्व आउट कर रहे हैं UPSI 2017 वाले पेपर्स को, ठीक है। चलिए तो जल्दी से, है ना, फटाफट से एक बार शेयर करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड exampur परिवार को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब बना रहे इसी प्रकार, है ना। और बहुत सारे दोस्तों तक NOTIFICATION नहीं पहुंच पाता है, इवन मेरे खुद के मोबाइल पे नहीं आता, है ना, तो इसलिए कहता हूँ शेयर कर दिया करो और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, क्योंकि उसमें हर वीडियो का लिंक आ जाता है। लिंक आने से क्या आपको पता चल जाता है कि क्लास शुरू होने वाली है या शुरू हो चुकी है, ठीक है। तो इसीलिए कहते हैं टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वरना टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए क्या कहेंगे हम भी। चलिए ठीक है, तो तैयार हैं आप सभी लोग? चलिए बहुत बढ़िया, गुड इवनिंग, गुड मॉर्निंग हो रही है यार, गुड मॉर्निंग, राधे राधे, राम राम भाई। चलो तो शुरुआत करते हैं आज के क्वेश्चन से, शुरुआत करते हैं आज के क्वेश्चन से। तो क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए कुछ इस प्रकार है क्वेश्चन नंबर वन। तो ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर वन। करिए इस क्वेश्चन को, बनाइए, क्या कहा गया है। काफी बड़ा सा एक क्वेश्चन दिख रहा होगा, काफी बड़ा सा ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। यहाँ पर ऑप्शन है, अगर कट रहे हैं कोई बात नहीं, आप आंसर निकाल लो, इतने में मैं ऑप्शन विजिबल कर दूंगा, ठीक है। जब ऊपर कर दूंगा तो ऑप्शन दिखने लगेंगे, इतने आप आंसर निकालो, क्योंकि एडिटर सर चले गए हैं, मैम चली गई हैं, है ना। चलिए करिए इस क्वेश्चन का आंसर। यार दीपक सागर, पहली चीज तो किसी ने टाइम आउट किया नहीं, दूसरी चीज इतनी ईगो लेके कहाँ जाएगा। एक बहुत अच्छी सी चीज है कि जितना डाउन टू अर्थ रहोगे ना, मुझसे ज़्यादा डाउन टू अर्थ तो मुझे लगता है तुम भी नहीं हो, है ना। तुम एक स्टूडेंट के तौर पर इतने ईगोइस्टिक कैसे हो सकते हो?
इतना ईगो एक विद्यार्थी के तौर पर, बेटा जीवन में सक्सेसफुल होना है ना तो कभी ईगो तो दिखाना ही मत। और किसी टीचर के आगे ईगो दिखाने का मतलब पता है क्या होता है कि दैट आप अपने आप को सुपीरियर समझ रहे हो उससे, तो है ना कि उसकी तो कोई वैल्यू नहीं है, तुम सुपीरियर हो, समझे बात। तो दीपक सागर जी इतनी ईगो लेकर के शायद ही कुछ हो पाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, आंसर कर दीजिए बाकी लोग जल्दी से फटाफट से। तो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से आंसर करिए इस क्वेश्चन का। क्या कहा गया है इस क्वेश्चन में? तो इसमें अभी तक किसी का भी आंसर नहीं आया है। क्या हुआ दोस्तों, जल्दी से आंसर करिए फटाफट से। चलिए करिए इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से। तो यहाँ पर साउथ वेस्ट आंसर आ रहा है, कोई ऑप्शन बी दे रहा है, कोई ऑप्शन ए दे रहा है। अब यहाँ पर आंसर तो एक ही होगा, या तो ऑप्शन ए होगा या ऑप्शन बी होगा। चलिए चेक करते हैं। तो इसको मैं इमेज को थोड़ा छोटा कर देता हूँ ताकि बनाने के लिए थोड़ी जगह मिल सके, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन में कहा गया है, क्वेश्चन में कहा गया है प्रवीण का घर राजीव के घर से दक्षिण पूर्व दिशा में 300 मीटर दूर है। मान लीजिए राजीव का घर यहाँ पर है, उससे 300 मीटर दक्षिण पूर्व में, दक्षिण पूर्व मतलब साउथ ईस्ट में 300 मीटर साउथ ईस्ट में किसका घर है? 300 मीटर साउथ ईस्ट में किसका घर है? प्रवीण का घर है। किसका घर है? प्रवीण का घर है, ठीक है। जोसेफ का घर राजीव के घर से उत्तर पूर्व में 300 मीटर है। तो जोसेफ का घर राजीव के घर से 300 मीटर कहाँ है? उत्तर पूर्व यानी कि नॉर्थ ईस्ट पे है, ठीक है। फिर बोला गया है गोपाल का घर जोसेफ के घर से उत्तर पश्चिम में 300 मीटर दूर है। देखिएगा कहा गया उत्तर पश्चिम में 300 मीटर दूर है, तो उत्तर पश्चिम यानी कि ऊपर की बात कर रहा है। तो यहाँ पर गोपाल का घर है जोसेफ के घर से उत्तर पश्चिम में 300 मीटर दूरी पर। फिर बोल रहा है केविन का घर गोपाल के घर से दक्षिण पश्चिम में 300 मीटर की दूरी पर है। तो दक्षिण पश्चिम यानी कि सिंपल सी बात ये हो गई, कितना 300 मीटर किसका घर भाई, अगर ये 300 है तो ये भी 300 है, तो ये वाली जो लाइन है ना, ये वाली जो लाइन है एक तरीके से ये सेम होगी, वो मेरे बनाने में ही गड़बड़ हो रही है वरना गड़बड़ होगी नहीं, ठीक है, एक तरीके से।
अब देखिए यहां पर बोला किसका घर गया है, बोला गया है कि केविन का घर गोपाल के घर से दक्षिण पश्चिम में कितना है, 300 मीटर। तो यहां पर कौन है, केविन पीटरसन तुम्हारे। पूछा गया प्रवीण के घर की स्थिति के संदर्भ में केविन का घर किधर है, तो प्रवीण का घर यहां पर है, इसके संदर्भ में केविन का घर किधर है, तो इधर वेस्ट होता है, इधर नॉर्थ होता है, तो नॉर्थ वेस्ट आंसर होगा, है ना, नॉर्थ वेस्ट आंसर होगा, that means option number A. तो नॉर्थ वेस्ट आंसर होगा यानी कि ऑप्शन नंबर ए। तो जो बी आंसर दे रहे थे साउथ ईस्ट, वो किस प्रकार दे रहे थे, वो बता रहे थे केविन के घर से प्रवीण के घर की स्थिति पूछी गई है, प्रवीण के घर से केविन के घर की स्थिति। तो आप लोग गलत आंसर दे रहे थे, है ना, तो गलतियां मत कीजिएगा, गलतियां मत कीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके यूपीएसआई में आए हुए प्रश्न है। और अगर आप इन पेपर्स को गलत कर रहे हैं, क्योंकि ये UPSI 2017 के क्वेश्चन है, तो अगर आप इनको गलत कर रहे हैं that means आप एग्जाम में गलत कर रहे हैं। आप ये सोच के गलती कीजिएगा, ठीक है, आप ये सोच के गलती कीजिएगा कि आप इनको नहीं, आप एग्जाम में गलत कर रहे हो, ठीक है दोस्तों। <clears throat> समझ में आ गई बात? चलिए समझ में आ गई तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। तो देखिए नाइनटीन्थ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बनाइए क्वेश्चन नंबर 19 आपकी स्क्रीन पर है। ये क्या कह रहा है, थोड़ा ध्यान से करिए, क्वेश्चंस को गलत मत कीजिएगा। चलिए बहुत बढ़िया, उत्तर पश्चिम, ठीक है। क्या हो गया पीयूष कौशिक, इतना अपसेट क्यों है भाई? चलिए करिए इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से, फटाफट से। <laughs> सर स्पीड नहीं आ रही है बेटा, स्पीड तो प्रैक्टिस से आएगी और किसी चीज से थोड़ी ना आएगी, जितनी प्रैक्टिस करोगे उतनी स्पीड आएगी, ठीक है। तो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी स्पीड के लिए, तो बिना प्रैक्टिस के तो स्पीड आएगी भी नहीं। अब क्वेश्चन अगला है आपकी स्क्रीन पर, देखते हैं कौन-कौन सही करता है। देखिए कौन-कौन सही करता है इस क्वेश्चन को। तो बेरोजगार बच्चा कह रहा है सभी गलत है, पहला आंसर इसी का आया है, बाकी देखते हैं अब ये। अच्छा, माता पिता ने इतने अच्छा नाम रखा होगा तुम्हारा, उस नाम से अपनी आईडी को चेंज करके और अच्छा सा नाम जो भी घर वालों ने रखा है, मम्मी पापा ने रखा है, उस नाम का उपयोग करो, ठीक है। तुम लोग अजीबो गरीब नाम से आते हो ना, तो मुझे ऐसा सा लगता है पता नहीं क्या हो गया है, है ना। कोई कहता है यूपी 21, अरे भाई साहब तुम पूरा जिला थोड़ी ना रिप्रेजेंट कर रहे हो, यू आर इंडिविजुअल एंटिटी, अपने आप को पहचानो, दुनिया को मत पहचानो।
ठीक है, चलिए बोथ रॉन्ग आंसर आता हुआ तो देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है नो पीनट इज मॉर्निंग, कोई मूंगफली सुबह नहीं है। No peanut, no peanut is morning, कोई भी मूंगफली क्या नहीं है, सुबह नहीं है। सम मॉर्निंग्स आर कोट, कुछ सुबह क्या है, चारपाई है, coats. All cylinders are wheel, all cylinder are wheels, है ना। चलिए ये आपके दो डायग्राम बन गए। अब भाई साहब कोट और सिलेंडर का कोई रिलेशन नहीं था, वो दोनों अलग थे, ये दोनों अलग होंगे, ठीक है। कह रहा है some coats are not peanut, तो बिल्कुल बेटा कोट का ये वाला जो हिस्सा है, जो बोथ रॉन्ग कह रहे हैं वो ध्यान दें कि कोट का ये वाला हिस्सा कभी भी पीनट नहीं होगा ना, कोट का ये वाला हिस्सा कभी भी पीनट नहीं होगा। Some coats are not peanut is बिल्कुल करेक्ट है, इज एग्जैक्टली करेक्ट। तो first is true, first one क्या है, ट्रू है। सेकंड देखिए, सेकंड में कह रहा है ऑल मॉर्निंग्स आर व्हील, तो ये गलत है क्योंकि मॉर्निंग और व्हील में कोई रिलेशन ही नहीं है। मॉर्निंग यहाँ पड़ा है, व्हील यहाँ पड़ा है, तो सेकंड गलत होगा, फर्स्ट तो सही होगा। विजय सिंह यूपीएसआई गलत, ठीक है। तो यहां पर आंसर क्या होगा, आंसर होगा ओनली वन। तो यहां पर आंसर आपका आएगा ओनली वन। तो यहां पर इतनी छोटी सी गलती आप क्यों कर रहे हो, इतनी छोटी सी गलती आप क्यों कर रहे हो, थोड़ा सा ध्यान से नहीं करोगे, ध्यान से कर लो यार, क्या रखा है इतनी तेजी में। तेजी तब दिखाना जब एग्जाम में जरूरत पड़े, है ना। अभी तो फिलहाल ध्यान से करने की जरूरत है ना, अभी गलत क्यों कर रहे हो यार। फिर क्या हो गया सर, हो गया बंटा गोल। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, तो नेक्स्ट होगा, अगला क्वेश्चन है इमेज का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आपका इमेज से रिलेटेड है। कह रहे हैं यहां पर एक टुकड़ा गायब है, मतलब इसको कंप्लीट करना है। इसको क्या करना है दोस्तों, कंप्लीट करना है इस इमेज को, ठीक है। तो इमेज को कंप्लीट करना है। तो अब देखिए आपके पास ऑप्शंस है, गिवन है आपको, सारे ऑप्शंस आपके पास गिवन है, आप लगाइए और इसको कंप्लीट कर दीजिए जल्दी से भाई, फटाफट से, बहुत ही बढ़िया तरीके से। तो इसमें दो ऑप्शन लगभग सेम से हैं और वो दो ऑप्शन ही कहानी को सारी तरह से बदलेंगे। दो ऑप्शन लगभग सेम है, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान से करिएगा क्योंकि इसमें गलती होने के चांसेस 90% है, इसमें गलती होने के चांसेस 90% है, थोड़ा ध्यान से करो। क्या हो गया, चलिए, तो ये गलत आंसर है, मैं बोल रहा था आप लोग ध्यान से करना। क्यों गलत है? क्योंकि इसमें इस इमेज को आपको यूं कंप्लीट करना पड़ेगा, ठीक है। और ये ऐसे कंप्लीट करने के लिए आपके पास या तो ये तरीका है, ठीक है, या ये तरीका है। सी ऑप्शन तो बन नहीं रहा, ये तो देखो सेम है सब दोनों में, इसमें भी सेम है, इसमें भी सेम है, इसमें भी सेम है, तो इन लाइनों से इसका आंसर आएगा। अब उसके बाद कंप्लीट तुम्हें ये वाली इमेज भी करनी पड़ेगी भाई, ऐसे करके, तो इसमें यहाँ पर ये नहीं आ रहा, जब ये नहीं आ रहा तो ये भी नहीं बनेगी, तो इसका आंसर क्या बना, बी बना, जो एक भी स्टूडेंट ने नहीं दिया। लगभग हर स्टूडेंट ने आंसर दिया ऑप्शन नंबर डी। अब बी आने शुरू हो गए क्योंकि अब तो पता चल गया तुम्हें आंसर क्या है, है ना। तो ये गलतियां मत करो भाई, थोड़ा सा ध्यान से कर लो। चलो कोई बात नहीं है, थोड़ा सा ध्यान रखो इन सब चीजों का, है ना, एग्जाम में, वरना फिर नंबर कटेंगे यार, यहीं से तो कटते हैं नंबर। यही तो क्वेश्चन आपके यूपीएसआई का पूरा पेपर करा रहा हूं मैं आपको, और यही क्वेश्चन आप गलत कर रहे हो तो भाई सीधी बात है एग्जाम में भी गलती करके आओगे जब यहाँ गलतियां कर रहे हो। तो अभी सही कर लो, कोई बात नहीं है, एग्जाम में गलतियां मत करो यार बिल्कुल भी, ठीक है। चलिए करिए क्वेश्चन नंबर दिस, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बिल्कुल क्या बात है। अगला प्रश्न नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बनाइए इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से। अच्छा आपका बी था, चलिए बहुत अच्छी बात है जिसने बी दिया था, और जिसने डी दिया था उनके लिए थी ये वाली बात कि थोड़ा सा एग्जाम में ध्यान से करना, ठीक है। चलिए करिए इस क्वेश्चन का आंसर, ये क्या कह रहा है। अच्छा ठीक है पांडे जी, आपने भी बी दिया था, मान लिया। अब क्वेश्चन का अगले का तो आंसर कर दो, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कर दो जल्दी से। बेटा शिवम बदल दिया था तूने आंसर, पहले कुछ और दिया था। चलिए करिए इस क्वेश्चन का आंसर, देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन 21 ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, रक्त संबंध का। भाई साहब बिल्कुल देने जाओ सीएचएसएल का एग्जाम, हाथों में ग्लव्स पहन लेना, ठीक है, वो आते हैं ना डॉक्टर वाले ग्लव्स, मास्क लगा लेना और हैंड सैनिटाइजर अपने साथ लेके जाना, फिर उसके बाद आप सीएचएसएल का एग्जाम दे आओ, ठीक है। और अगर घर वाले भेजना रहे हो तो जबरदस्ती मत करना, घर वालों की बात मान लेना, बाकी तो ठीक है, लड़ाई दंगे करके मत जाना। देखिए क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, कह रहा है Surya is mother of Akhil. Surya जो है Surya is mother of Akhil, यानी कि सूर्या जो है वो अखिल की माँ है। Surya is mother of Akhil, Surya जो है अखिल की माँ है, जिसकी दो बेटियां हैं। तो यानी कि अखिल की दो बेटियां हैं, दो बेटी हैं, कौन कौन? सूजी और सुविधा। सूजी और सुविधा क्या है, इसकी दो बेटी हैं। पूछा गया सूर्या सूजी से कैसे संबंधित है, तो सूर्या को सूजी क्या बुलाएगी? ग्रैंड मदर। तो ग्रैंड मदर यानी कि ऑप्शन सी आपका आंसर है, है ना। दादी बुलाएगी, दादी यानी कि ग्रैंड मदर, ग्रैंड मदर यानी कि ऑप्शन नंबर सी। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर लगभग सभी का सही होगा। चलिए बहुत बढ़िया, क्या बात है, बहुत अच्छे। ठीक है, अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करिए इस क्वेश्चन का आंसर। तो इसमें भी आपको विच ऑप्शन इज डिफरेंट, आपको बताना है कौन सा ऑप्शन डिफरेंट है। एक बात ध्यान रखना, अगर मैं बात कर रहा हूं UPSI 2017 में जो एग्जाम हुआ था, एग्जाम की, है ना, अगर मैं Reasoning की बात करूं तो 40 क्वेश्चन जो आपके आए थे उनमें से लगभग 22 से 25 क्वेश्चन, 22 से 25 क्वेश्चन बहुत इजी थे, है ना, बहुत ज्यादा इजी थे। ठीक है, 5 क्वेश्चन मॉडरेट थे, ये था मॉडरेट थे, और 5 से 7 क्वेश्चन, और जो बचे हुए लगभग 10 क्वेश्चन थे ना वो हार्ड थे। तो इजी वाले सब करके आएंगे, मॉडरेट वाला वो करेगा जिसने पढ़ा है, तो कट ऑफ तो यहीं से बनती है, कट ऑफ यहां से बनती है और टॉपर यहां से बनते हो। अगर तुमने ये अटेम्प्ट कर दिया तो तुम टॉपर हो, और कट ऑफ क्लियर करनी है तो मॉडरेट वाले कराओ भाई। बत्तीस पैंतीस क्वेश्चन, बत्तीस तैंतीस क्वेश्चन काफी होते हैं कट ऑफ निकालने के लिए। पर अगर तुम्हें टॉपर बनना है, तुम्हें एक रैंक हासिल करनी है, तो भाई तुम्हें वो हार्ड क्वेश्चन भी करना पड़ेगा। ठीक है, तुम्हें वो हार्ड क्वेश्चन भी करना पड़ेगा। चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर करिए जल्दी से। चलिए तो देखिए, अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो यहां पर नंबर ऑफ लाइंस इक्वल होंगी, यहां पर भी नंबर ऑफ लाइंस इक्वल है, इक्वल है। सिर्फ एक ये इमेज है जो अनइक्वल नंबर ऑफ लाइंस है और डायरेक्ट दिख रहा है यार, है ना। इस इमेज में तो सी ऑप्शन देने का पीयू कौशिक बी आंसर दे रहा है, इसमें तो बी आंसर देने का कोई तात्पर्य नहीं बनता क्योंकि नंबर ऑफ लाइंस की बात कर रहा है। यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5, यहाँ पर 1 2 3 4 5, ठीक है। अब यहाँ पर देख 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है। तो यहाँ पर कितनी हो गई, 8 हो गई। बाकी सब में ऑड चल रही थी तो ऑड चल रही थी, इसमें इवन हो गई, तो बी ऑप्शन है। क्यों भाई?
एक बात बताओ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसमें लाइंस कितनी है? आठ है। एक दो तीन चार पाँच, लाइंस कितनी है? पाँच है। एक दो तीन चार पाँच, लाइंस कितनी है? पाँच है। एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें कितनी है? छः आ रही हैं। कुछ गलती कर दी हमने। एक दो तीन, ठीक है। इसमें जो भी फिलहाल <laughs> लॉजिक लगा हुआ आप, है ना, नंबर ऑफ लाइंस का लॉजिक नहीं है इसका, नंबर ऑफ लाइंस का लॉजिक नहीं है इसमें, कोई और लॉजिक है, लगाओ जल्दी से फिर, ठीक है। इसमें नंबर ऑफ लाइंस का लॉजिक नहीं लग रहा है, ठीक है, इसमें नंबर ऑफ लाइंस का लॉजिक नहीं लग रहा है, ठीक है। आंसर फिलहाल जो है, अगर आप बात करेंगे इसमें क्या है, अगर यहाँ पर आप बात करेंगे तो यहाँ पर इक्वली डायमीटर के ऊपर क्वेश्चंस बन रहा है, ठीक है। यहाँ पर क्या हो रहा है, नंबर ऑफ लाइंस जो है, अगर हम डायमीटर के ऊपर बात करें तो ये ये सेम आ रहे हैं, नंबर ऑफ लाइंस पे नहीं है, केवल यही डिफरेंट है। तो answer must be D, but number of lines पे नहीं है, आंसर होगा डायमीटर के ऊपर, ठीक है। तब भी आंसर जो बनेगा आपका डी ही बनेगा, तब भी आंसर जो बनेगा आपका वो क्या बनेगा, डी बनेगा। अच्छा ये क्वेश्चन देखना, इस क्वेश्चन को ध्यान से करना, नंबर ऑफ लाइंस के ऊपर नहीं था, डायमीटर के ऊपर था, ठीक है। बट इस क्वेश्चन को ध्यान से करना क्योंकि ये क्वेश्चन आपका, ये क्वेश्चन जो है इमेजेस मैंने चेंज किए हैं, जैसे आपको कल भी दिखाया था, परसों जब मैं क्वेश्चन करा रहा था तो जो यूपीएसआई के पेपर में आए थे इमेजेस ना, वो डार्क वाले थे, ब्लैक कलर में, वो व्हाइट बोर्ड पर चमक नहीं पा रहे हैं, ठीक है, वो व्हाइट बोर्ड पर चमक नहीं पा रहे हैं, तो इसीलिए मैंने इनको चेंज किया है, है ना। बट ये क्वेश्चन का एग्जाम में आंसर गलत दिया गया है, इस क्वेश्चन का एग्जाम में आंसर गलत दिया गया है, आंसर की वन में। मेरे पास जो आंसर की है वो आंसर की वन है। आपको पता है यूपीएसआई की आंसर की कितनी आई थी? आपको पता है यूपीएसआई की टोटल आंसर की कितनी आई थी? बताएगा कोई? यूपीएसआई 2016 की जो वैकेंसी थी, जिसका पेपर 2017 में हुआ था, आप में से कोई बताएगा इसके टोटल आंसर की कितनी आई थी? टोटल आंसर की कितनी आई थी, पता है किसी को? बता सकता है कोई? चलिए तो करिए इस क्वेश्चन का आंसर, कोई बताएगा इसकी टोटल आंसर की कितनी आई थी, पता है किसी को? चलिए देखिए, तो अगर आप बात कर रहे हैं इस क्वेश्चन की, तो यहां पर जब पुस्तकालय, किताब और पन्ने, यानी कि देखिए आप बात कर रहे हैं बड़े से अगर हम चले तो लाइब्रेरी होती है, लाइब्रेरी में जब आप जाते हो तो उसमें आपको बुक्स मिलती है, और बुक्स के अंदर क्या होते हैं, पेजेस होते हैं। बुक्स के अंदर क्या होते हैं, पेजेस होते हैं।
और आंसर की पहली वाली जो थी उसमें डी आंसर था जो बिल्कुल गलत था, आंसर ए जो है इसका बिल्कुल सही होगा। तो मैं आपको बता दूं इसकी जो आंसर की आई थी बेटा पांच आंसर की आई थी टोटल, रिवाइज हो हो करके, ठीक है। तो ये हाल किया था यूपीएसआई में। चलिए तो अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 पूछ रहा है find the odd number out of the given numbers. आपको बताना है इनमें से कौन सा विषम है, और ये बहुत सिंपल है, सामने दिख रहा है, ठीक है, ये बहुत सिंपल है, सामने से दिख रहा है। ओ भाई साहब कोई ना टकरा रहा 29 अप्रैल को, है ना, ना तुम मरने जा रहे 29 अप्रैल को, परेशान मत हो इतना, ठीक है, पढ़ाई पर ध्यान दो बस, खत्म बात। के कौन सा पिंड तकड़ा टकरा रहा है, तुम्हें किसका डर लग रहा है? तुम तो सबसे बड़े वाले डरावने इंसान खुद से हो, हैं, यहाँ आकर के सबको डराने की कोशिश कर रहे हो। चलिए तो 24वां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, इसको देखिए क्या कहा गया है। 24वां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है और बहुत ही प्यारा सा आसान सा क्वेश्चन है। 256 कैसे हो गया, कोई बताएगा क्या लॉजिक है 256 का? अरे 256 जो आप आंसर दे रहे हो, कोई लॉजिक दे दो, कोई लॉजिक दे दो 256 का। बत्तीस एक चार सौ अट्ठानवे एक सौ आठ दो सौ छप्पन, बत्तीस चार सौ अट्ठानवे एक सौ आठ दो सौ छप्पन। और इसमें बस एक बेसिक सा लॉजिक है और कोई भी लॉजिक नहीं है, ठीक है, एक बहुत ही बेसिक सा लॉजिक है और कोई भी लॉजिक नहीं है। करिए इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से, फटाफट से। 256 का कोई लॉजिक बताएगा? चलिए करिए इस क्वेश्चन का आंसर। नहीं 5 थी, 7 भी नहीं थी, है ना। तो देखिए वर्ग है, अच्छा जी वर्ग से आंसर हो गया, वर्ग ऐसा नहीं होता यार, इतने आसान थोड़े ना। खैर 256 आंसर नहीं है एग्जामिनर के अकॉर्डिंग, तो फिर ठीक है, एग्जामिनर ने बहुत ही सिंपल सा आंसर माना है फिर, ठीक है। एग्जामिनर के अकॉर्डिंग जो इसमें डिफरेंट टर्म है, है ना, these all are multiple of, these all are multiple of 4, उसके अकॉर्डिंग ये सभी 4 के गुणांक है, मल्टीपल ऑफ 4। क्या चार, ये भी है एक सौ चार सौ अट्ठानवे, देखना तो चार सौ अट्ठानवे को जब आप 4 से भाग करने निकले तो चार एकम चार, ठीक है, 9 उतारा, चार दूनी आठ, यहाँ पर एक बचा 18 उतारा, चार चौक सोलह, तो बचा कितना आपका 2 शेष बच गया। तो सिर्फ और सिर्फ ये क्या है, 4 का गुणांक नहीं है, इसीलिए इसके अकॉर्डिंग तो आंसर सिर्फ 498 है। अच्छा तुमने लॉजिक अलग सोचा था 256, क्यों? क्योंकि वो 16 का स्क्वायर है, बट एग्जामिनर ने ऐसा नहीं सोचा, ठीक है। उसका सोचना है कि बाकी सब 32 4 का मल्टीपल है, है ना, 256 4 का मल्टीपल है, 108 4 का मल्टीपल है, केवल ये क्या है 4 का मल्टीपल नहीं है। तो आंसर क्या दिया उसने, ठीक है, बाकी सब मल्टीपल हैं 4 के। That means all other are multiple of 4 except, uh, 498, hence the answer will be 498। Okay, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 25वां प्रश्न। चलिए करिए। तो अब ये 25वां प्रश्न बहुत अच्छा है, 25वां प्रश्न बहुत अच्छा है। चलिए करिए इस क्वेश्चन का आंसर। अच्छा देखिए, एक बात मैं आपको ये बता रहा हूं क्या, कि जब आपके स्टेटमेंट अजम्पशन के क्वेश्चन आए तो कई सारे क्वेश्चन बहुत सारे पहले के एग्जाम्स में भी आ चुके होते हैं और रिपीट होते हैं, है ना। कई सारे क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम्स में भी आ चुके होते हैं और रिपीट होते हैं। तो कई बार एग्जाम्स में अलग-अलग आंसर दिए होते हैं, है ना। जैसे ही अगर इसी क्वेश्चन की मैं बात करूं तो ये क्वेश्चन आपका ssc में भी एक बार आया था और उसमें भी आंसर अलग थे, तो उस पर आपको डरने की जरूरत नहीं है। फिर आपको पता है क्या करना पड़ेगा, फिर आपको वही जो क्वेश्चन का ऑब्जेक्शन लगता है वो ऑब्जेक्शन लगाया जाएगा उसमें कि साहब ये क्वेश्चन ssc ने दिया था तो इसका आंसर ये दिया है, आपने दिया है तो आपने आंसर ये दिया है, या तो आप जस्टिफाई करिए या इस क्वेश्चन को कैंसिल करिए। तो ऐसे क्वेश्चन जनरली कैंसिल कर दिए जाते हैं, ठीक है। चलिए करिए इस क्वेश्चन का आंसर। देखिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, आपको दिख रहा होगा। तो चलिए करिए इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से, फटाफट से। यहां पर बोथ राइट आंसर आ रहा है बहुत सारे स्टूडेंट्स का, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। तो यहां पर बोला गया है कि should computer knowledge be made compulsory for school students. कह रहे क्या सभी विद्यालय के छात्रों के लिए कंप्यूटर ज्ञान अनिवार्य कर देना चाहिए। देखिए ध्यान से, it is an case of statement and argument, that means कथन व तर्क। तर्क जो है कभी भी सही या गलत नहीं होते, तर्क कभी भी सही या गलत नहीं होते। तर्क का मतलब होता है, तर्क का मतलब होता है स्ट्रॉन्ग या वीक, प्रबल या कमजोर, मजबूत या ताकतवर या कमजोर तर्क, है ना। तो अगर यहां पर आप आंसर दे रहे हैं बोथ राइट और रॉन्ग, तो भी आप गलत आंसर दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि बोथ और राइट, बोथ राइट और रॉन्ग तो होते ही नहीं है वो बेसिकली अगर हम बात करें, ठीक है। तो यहां पर देखिए, यहां कह रहा है yes India set a target of digitization of its villages and this will be facilitated by computer education at school level. हाँ, भारत में अपने गांव का डिजिटलीकरण लक्ष्य बना रखा है और स्कूली स्तर पर कंप्यूटर शिक्षा शुरू करने से यह सुगम हो जाएगा। और this point is very much strong. क्यों?
क्यों भाई, क्यों स्ट्रांग है? क्योंकि यार एक बात बताइए, आपने सुना भी होगा डिजिटल इंडिया है ना, मोदी जी ने लॉन्च किया था, उसमें बोला गया है क्या स्कूल में कंपलसरी कर देनी चाहिए। एक चीज सुनिए, अगर किसी चीज को हम बचपन से सीखते हैं, अगर किसी चीज को हम बचपन से सीखते हैं तो हमें ज्यादा आसानी होती है। जैसे हिंदी, हिंदी हम जब बॉर्न होते हैं, पैदा होते हैं, तब से हम सुनने लगते हैं मम्मी पापा से, बुआ चाचा फूफा सबसे, है ना, हिंदी हमें बोलने आ जाती है। हिंदी हमें कोई सिखाता नहीं है कि हिंदी बोलनी कैसे है। बट जब हम इंग्लिश बोलना सीखते हैं, हमें कोचिंग ज्वाइन करनी पड़ती है, हमें स्कूल्स में सीखना पड़ता है, हम स्पीकिंग कोर्सेज लगाते हैं। क्यों? क्योंकि इंग्लिश हमने बचपन से नहीं सीखी। सेम चीज़ अमेरिका की बात करूं तो वहाँ इंग्लिश बचपन से आ जाती है। क्यों? क्योंकि वो इंग्लिश सुनते हैं। तो ये तो हमारी क्या है, ह्यूमन साइकोलॉजी है। तो अगर कोई भी स्कूल एजुकेशन से अगर मैं आपको कंप्यूटर सिखा रहा हूं, एलकेजी से सिखा रहा हूं, कंपलसरी करके, क्वेश्चन सुनिए, कंपलसरी करके, तो आप वो जान जाएंगे और it will be helpful for our digitalisation, digital India programme. तो ये पॉइंट बिल्कुल स्ट्रांग होगा, ठीक है। अब दूसरा देखते हैं, दूसरे में क्या कहा गया है, सेकंड में क्या कहा गया है। सेकंड में कह रहा है कि yes yes this will improve to be helpful in better preparing the youth in finding employment as computers are known to be essential qualification. ये गलत है। कह रहा है कि हाँ, यह युवाओं को रोजगार ढूंढने में बेहतर रूप से तैयार करने में मददगार साबित होगा। इतना तो चलेगा कि मददगार साबित होगा, अगर यहां तक होता तो मैं इसको स्ट्रांग मानता, बट यहां पर इसने एक पॉइंट एक्स्ट्रा जोड़ दिया क्योंकि कंप्यूटर ज्ञान एक आवश्यक योग्यता मानी जाती है, इज एन एसेंशियल क्वालिफिकेशन, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। Computer knowledge is not an essential qualification, ये वीक हो गया। तुमसे ये किसने कहा असेंशियल है, ठीक है, असेंशियल नहीं है कंप्यूटर को नॉलेज आती है, बहुत अच्छी बात है, नहीं आती है तो भी ओके है। असेंशियल कहां से हो गई? कोई मुझे बताएगा कि how is it essential? भाई मैं टीचर हूं, मैं Reasoning पढ़ाता हूं, नहीं आता मुझे कंप्यूटर, बताओ क्या करें? मतलब खैर मुझे तो आता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे इंसान हैं जिनको नहीं आता, तो क्या वो जॉब नहीं कर रहे हैं? Computer education is not essential, ये ध्यान रखिएगा। तो यहां पर बात हो गई है एसेंशियल की वजह से ओनली वन इज स्ट्रॉन्ग, ठीक है। यहां पर बात हो गई है ओनली वन इज स्ट्रॉन्ग, ठीक है। चलिए तो आगे देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 26। तो अगला क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर 26, 27 हो गया भैया, तो करिए। तो भैया यहां पर डिस्टेंस एंड डायरेक्शन का क्वेश्चन है, यहां पर डिस्टेंस एंड डायरेक्शन का क्वेश्चन है, बनाइए इस क्वेश्चन को भी जल्दी से।
तो बहुत सारे स्टूडेंट बोथ स्ट्रॉन्ग दे रहे थे, ऐसे कैसे हो गया? अच्छा एक बात बताओ, तुम यूपीएसआई में कांस्टेबल बनने जा रहे हो, नहीं आता computer, is not essential. Triple C मांगा है क्या उसमें? असेंशियल तब होता है जब वो कह देता कि ट्रिपल सी का डिप्लोमा जरूरी है, दैट मीन्स अब असेंशियल है, है ना। यूपीएसआई बनने जा रहे हो, उसमें असेंशियल है क्या? नहीं। हाँ, अगर लेखपाल बनने जा रहे हो उसके लिए ट्रिपल सी असेंशियल है। तुम टीचर बनने जा रहे हो, तुम टेट का एग्जाम देने जा रहे हो, क्या वहां पर असेंशियल है? नहीं है। आता है ठीक, नहीं आता ठीक, ठीक है। तो भाई साहब खाने वाने की सुबह सुबह बात मत किया करो, दो बजे के बाद खाया जाता है, तुम लोग पढ़ाई पे ध्यान दो बस। चलिए तो क्वेश्चन छब्बीसवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। नहीं चौबे साहब ध्यान से, वो स्टेटमेंट और तर्क का क्वेश्चन है। तर्क, अरे तर्क का क्वेश्चन है, तर्क इस पे डिपेंड करता है ना कि कंपल्सन ठोकता है, है ना। वो स्टेटमेंट कंक्लूजन, वो स्टेटमेंट अजम्पशन हो जाता है कि हम पूर्व धारणा बनाते हैं जब, ठीक है। यही तो दोनों में फर्क है, पूर्व धारणा में और तर्क में, ठीक है ना। करिए क्वेश्चन का आंसर जल्दी से। तो यहाँ पर साउथ डायरेक्शन जनरली आ रही है आंसर में। कह रहे हैं Lata start from point A, मान लीजिए यहाँ से उसने चलना प्रारंभ किया, दो किलोमीटर उत्तर में चलती है, फिर अपनी दाईं ओर मुड़ने के बाद दो किलोमीटर चलती है, फिर अब दोबारा अपनी दाईं ओर मुड़ने के बाद दो किलोमीटर चलती है। अब उसका फेस किस दिशा में है? तो साउथ में है। तो it means option will be, answer will be option B, south में है। आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर बी हो गया, ठीक है। आंसर क्या हो गया आपका? ऑप्शन नंबर बी हो गया। चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट होगा क्वेश्चन नंबर 27। तो अगेन क्वेश्चन नंबर 27 आपका स्लॉक्स का क्वेश्चन है। अगेन क्वेश्चन नंबर 27 आपका सिलोजिज्म का क्वेश्चन है, गलत मत कीजिएगा बिल्कुल भी, ठीक है। सिलोजिज्म को गलत मत कीजिएगा बिल्कुल भी, ठीक है। और आप सभी को याद है ना 22 मार्च, सभी को याद है 22 मार्च सुबह 11 बजे, 22 मार्च सुबह 11 बजे एक बेहतरीन प्लान जो पूरी कहते हैं ना क्रांति ला देगा, है ना, जो क्रांति ला देगा ऑनलाइन एजुकेशन के कहते हैं ना इतिहास में। तो करिए इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से।
सर गौरव चौहान भाई इतनी अंग्रेजी मुझे समझ ना आती जितनी तूने लिख दी, सॉरी, बहुत बड़ी सी इंग्लिश लिख दी यार तूने, चार पांच लाइनों की, इतनी कहाँ से पढ़ूँ मैं, इतने में तो दो मिनट मुझे इंग्लिश पढ़ने में लग जाएंगे। चलिए क्वेश्चन में कहा गया है, तो क्वेश्चन में कहा गया है नो इमोशन इज ब्लिस, कोई भी भावना आनंद नहीं है, नो इमोशन इज ब्लिस। फिर कह रहा है no gram is quintal, no gram is quintal, कोई चना क्विंटल नहीं है, ये तो अलग अलग ही बात हो गई, ठीक है, दोनों अलग अलग है। No no emotion is bliss. अब अगेन देखिए कंक्लूजन में है कि कोई भावना आनंद नहीं है, नो इमोशन इज ब्लिस, ठीक है, नो इमोशन इज ब्लिस। अब यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं सही, ओनली वन राइट, लेकिन अगर मैं बात करूं in terms of UPSI exam, in terms of UPSI exam तो क्या होना चाहिए, in terms of UPSI exam की बात कर रहा हूं, चलिए तब बताइए, है ना। अब क्या कह रहा है यहाँ पर, in terms of UPSI exam की बात कर रहा है दोस्त, ठीक है, तो यूपीएसआई एग्जाम्स के तौर पे बताइए। तो यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट बहुत सही आंसर दे रहे हैं, क्योंकि जैसा कि यहाँ पर लिखा है कोई भावना आनंद नहीं है, नो इमोशन इज ब्लिस, क्योंकि यहाँ पर भी नो इमोशन इज ब्लिस लिखा है, कोई भावना आनंद नहीं है, है ना। और यूपीएसआई ने, यूपीएसआई ने री, री स्टेटमेंट को रॉन्ग माना था, यूपीएसआई में री स्टेटमेंट का जो क्वेश्चन आया था उसको रॉन्ग मान के उनने आगे बढ़ गया था, ठीक है। फिर कह रहा है सम ग्राम्स इज क्विंटल, कुछ ग्राम एक क्विंटल है, तो ग्राम और क्विंटल नहीं, ये तो गलत हो गया, ठीक है, तो यहाँ पर बोथ रॉन्ग आंसर होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए तो 28 देखते हैं। 28th क्वेश्चन जो है आपका डेटा सफिशिएंसी का है। 28th क्वेश्चन जो है आपका डेटा सफिशिएंसी का है। देखिए मैंने फुल जूम कर दिया, अगर नहीं दिखे तो मुझे बता देना एक बार कमेंट करके, कोशिश है मेरी दिख जाए, ठीक है। चलिए करिए, चलिए करिए इस क्वेश्चन का आंसर। देखो रीस्टेटमेंट कहीं गलत होता है कहीं सही होता है, ठीक है। अगर यूपीएसआई का पेपर देने जा रहे हो तो वो उसने गलत माना हुआ है, ठीक है। बाकी कांस्टेबल में कभी क्वेश्चन आया नहीं है तो मैं तुम्हें ये ज्ञात नहीं करा सकता कि गलत होगा सही होगा, सिंपल सी बात। और कांस्टेबल में आएगा भी नहीं, है ना, कांस्टेबल का लेवल इतना नहीं जाता है। और वैसे आप गलत ही माना ना कांस्टेबल में भी, क्योंकि यूपीएसआई कांस्टेबल दोनों लोग एक ही करा रहे हैं पेपर, भर्ती बोर्ड ही कराता है, है ना। यूपी ट्रिपल एस सी में भी गलत माना था जब ग्राम विकास अधिकारी का पेपर आया था। वहीं मैं बात करूं ntpc की तो उनने सही माना है, ssc की बात करूं उसने सही माना है। तो अलग अलग कहानियां, अलग अलग चीज़ें। फिलहाल यूपीएसआई के अकॉर्डिंग गलत है।
ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन ही है आपकी स्क्रीन पर, तो ये थोड़ा सा अलग सा क्वेश्चन है, ठीक है, ये थोड़ा सा अलग सा क्वेश्चन है, इसको देखिए, ये थोड़ा सा अलग सा क्वेश्चन है। तो कह रहा है how is the man in the picture related to Arjun, कह रहा है how is the man in the picture related to Arjun, कह रहा है कि तस्वीर में मौजूद आदमी अर्जुन से कैसे संबंधित है। ठीक है, तो pointing to the picture Arjun said, picture की ओर इशारा करते हुए अर्जुन ने कहा, पहले वाले के अनुसार क्या हम आंसर दे सकते हैं? पिक्चर की ओर, तस्वीर की ओर इशारा करते हुए अर्जुन ने कहा वह मेरे पिता, मतलब अर्जुन के पिता की पत्नी, पिता की पत्नी मतलब अर्जुन की माँ की इकलौती बहू, यानी कि अर्जुन की पत्नी की बेटी है। तो अर्जुन और इसका रिश्ता ज्ञात किया जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है, पहले से तो किया जा सकता है। दूसरा देखिए, दूसरे में कहा गया तस्वीर की ओर इशारा करते हुए अर्जुन ने कहा वह मेरी बहन, मतलब अर्जुन की बहन, वह मेरी बहन की दादी, दादी मतलब पिता की माँ, दादी के पति, दादी के पति यानी कि ये कि इकलौती बहू है, तो यानी कि यहाँ पर अर्जुन की माँ लग जाएँगी और यहाँ पर अर्जुन की बेटी लग जाएगी। तो दोनों तरफ से इसका ज्ञात किया जा सकता है, है ना। अरे एक बात बताइए, ये जरूरी नहीं है आंसर सेम आए, है ना। उसने आंसर सेम थोड़ी ना पूछा है, उसने ये पूछा है किस किस से निकाला जा सकता है, तो दोनों से निकाला जा सकता है, वन या दो, एक या दो से ज्ञात किया तो जा सकता है ना। एक बार बेटी बन रही है और एक बार मां बन रही है, ठीक है, तो ज्ञात तो किया ही जा सकता है, ज्ञात करने की वो बात कर रहा था, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान दो इन सब चीजों पे, ये सब चीजें ध्यान देने लायक हैं, ठीक है, क्योंकि ये यूपीएसआई का पेपर है, ये यूपीएसआई का पेपर है। चलिए इस क्वेश्चन को देखें। अब यहां पर पूर्व अनुमान का है, ये ध्यान रखेगा, इट इज एन अजम्पशन, पूर्व धारणा, पूर्व अनुमान जो लगा लेते हैं लोग, उसका क्वेश्चन है, ठीक है। बोथ सफिशिएंट भी नहीं होगा, आइदर वन और टू इज सफिशिएंट होगा, ये ध्यान रखना। बोथ का मतलब होता है वन और टू को जोड़ने के बाद जब आंसर दिया जाए। बोथ का क्या मतलब होता है, वन और टू को जोड़ने के बाद जब आंसर दिया जाए, ठीक है दोस्त, ध्यान रखिए इन सब चीजों का, थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है भाई। चलिए क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है।
क्या बात, बहुत बढ़िया भाई, शाबाश। तो यहाँ पर भी बहुत सही। उनतीस में दोनों रॉन्ग होंगे, बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि वो कह रहा है कि good teachers develop good student, कह रहा है अच्छे शिक्षक अच्छे छात्रों का विकास करते हैं, कह रहा है सख्त शिक्षक उत्कृष्ट शिक्षा देते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि स्ट्रिक्ट टीचर्स ही, है ना। याद करो वो पीटीआई अपने क्या देते थे, कुछ नहीं बताते थे, आधी से ज्यादा चीजें गलत ही बताते थे, है ना, क्योंकि स्ट्रिक्ट होते थे, ऐसा कुछ कंपल्सन नहीं है। फिर कह रहे स्टूडेंट्स वांट नॉलेजेबल टीचर्स, देखिए ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, इसके गलत होने का रीजन है आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट, ठीक है। वहां पर बात चल रही है कि अच्छे शिक्षक अच्छी शिक्षा देते हैं, अच्छे शिक्षक जो है स्टूडेंट्स को डेवलप करने में मदद करते हैं। अब स्टूडेंट्स अच्छे टीचर चाहिए नहीं चाहिए, वो सब की बात ही नहीं की गई है। ओनली सेकेंड वाले ध्यान दें, स्टूडेंट्स की बात नहीं की गई है कि तुम्हें क्या चाहिए। वैसे तुम्हें भी अच्छे शिक्षक चाहिए कब होते हैं, तुम्हें चाहिए होते हैं सलमान खान जैसे टीचर आ जाए भाई, है ना। सलमान खान पढ़ाने लगे तो तुम पढ़ने जाओगे, अपन पढ़ा रहे हैं तो कहाँ होगे पढ़ने, ठीक है। तो नॉलेज थोड़ी ना चाहिए तुमको, तो लुक्स चाहिए। अब भाई लुक्स तो है नहीं, तो आंसर फिलहाल यहाँ पर गलत हो गया, ये भी बहुत रॉन्ग हो गया, ठीक है, इसीलिए गलत हो गया तुम्हारा। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी। तो तीसवा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आपको बताना है इसमें से कौन डिफरेंट होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी आपकी स्क्रीन पर है, देखिए इसमें क्या कहा गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी आपकी स्क्रीन पर है, बोला गया है इसमें से आपको डिफरेंट बताना है कौन होगा। चलिए जल्दी से बता दीजिए, which of the following one is different. कह रहे select the option that is different from the rest of the given options. दिए गए विकल्प का चयन करें जो बाकी दिए गए विकल्पों से भिन्न है। England, New Zealand, Wales, Scotland. कह रहे हैं इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड, कौन सा डिफरेंट है? चलिए करिए इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से। गुरुजी वेल्स अलग नहीं होगा, है ना, वेल्स अलग नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। वेल्स, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड ये तीनों एक ही जगह पर आ जाते हैं। यहां पर जो डिफरेंट होगा वो आपका कॉन्टिनेंट डिफरेंट हो रहा है। कौन सा कॉन्टिनेंट? न्यूजीलैंड वाला। न्यूजीलैंड अलग कॉन्टिनेंट पे आ जाता है, तो यहाँ पर आंसर डी होगा। अब देखिए आप में से सात सौ बच्चे मान लीजिए देख रहे हैं और अगर सात सौ में से पाँच सौ ने आंसर सी कर दिया तो वो एक नंबर तो पहले पीछे हो गए, एक नहीं ढाई नंबर, ठीक है, ढाई नंबर पीछे हो गए। ढाई नंबर का एक क्वेश्चन आता है ना, दो नंबर का आता है, ढाई का आता है ना, दो ढाई का जितने का भी आता है, तो इतने तो आप पहले पीछे हो गए, तो ऐसे कैसे चलेगा, ढाई नंबर पीछे हो गए यार आप। अगला देखो, मान लो एक सौ सत्तर कट ऑफ जानी थी, तुम एक सौ सड़सठ पॉइंट पांच पे रह गए हो। अब ऐसे कैसे चलेगा तुम्हारा भाई?
ठीक है, चलिए देखिए, करिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपकी स्क्रीन पर है, बनाइए इस क्वेश्चन को भी, करिए इस क्वेश्चन का आंसर। तुम्हें इंग्लैंड का भी नहीं पता, इंग्लैंड में इतने मैच खेलने भारत जाता है, तुम्हें पता होना चाहिए वेल्स में खेलता है, स्कॉटलैंड में भी खेलता है, और लेकिन जब वो न्यूजीलैंड जाता है तो वो अलग हो जाता है कॉन्टिनेंट। ठीक है यार, ये कैसे कर रहे हो तुम? न्यूजीलैंड अलग कंट्री है, बिल्कुल सही बात है, कंट्री है, कंट्री है। चलिए करिए अगला क्वेश्चन, अब लिए आप करिए जल्दी से फटाफट से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, कह रहा है should medical entrance exam be made compulsory? क्या मेडिकल परीक्षा, क्या मेडिकल प्रवेश परीक्षा अनिवार्य कर देनी चाहिए? तर्क दिया गया है yes yes we have to ensure high quality medical education to meet the demand of the rapidly growing medical sector. हाँ, हमें बड़ी तेजी से व्यापक रूप से बढ़ते चिकित्सा क्षेत्र की मांगों को पूरा करने के लिए उच्च गुणवत्ता की चिकित्सा शिक्षा सुनिश्चित करनी होगी। ठीक है, बात कहीं ना कहीं सही है, है ना, बात बिल्कुल कहीं ना कहीं बिल्कुल सही है कि अगर हमें क्या करना है, उच्च शिक्षा, उच्च गुणवत्ता शिक्षा को क्या कहते हैं प्राप्त करना है, तो हमें मेडिकल, और वैसे भी यार कंपलसरी है, बिना नीट के तुम एडमिशन कब ले सकते हो? नीट तो देना ही पड़ता है ना, नीट का एग्जाम है ना, तभी तो आपको एमबीबीएस कह लो या बीएएमएस कह लो, बीएचएमएस कह लो, बीडीएस कह लो, आपको एडमिशन मिलता है। वो बात अलग है तुम फर्जी डिग्री, डिग्री बनवा लो, है ना, बट नीट का एग्जाम कंपलसरी होता ही है, ये तो गवर्नमेंट ने किया हुआ ही है, स्ट्रांग हो गया। ठीक है, क्योंकि मैं जहाँ पढ़ाता था वो प्राइवेट इंस्टीट्यूट था, प्राइवेट यूनिवर्सिटी थी, बट स्टिल नीट के थ्रू ही एडमिशन होते थे। तो अब यहाँ पर बी की बात करो, no it will deprive large number of rural and urban children from medical education. क्यों भैया? मतलब पेपर कंपलसरी करने से गरीब बच्चे या जो गांव के बच्चे हैं, ग्रामीण बच्चे हैं, वो चिकित्सा शिक्षा से कैसे वंचित रह सकते हैं? कोई इसके बारे में एक्सप्लेन करेगा? कोई इसके बारे में एक्सप्लेन करना चाहेगा? नहीं ना, तो नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। सेकंड वन इज रॉन्ग, ठीक है, सेकंड वन इज कहते हैं वीक हो गया। ठीक है, अगला देख लेते हैं, नेक्स्ट होगा। चलिए तो नेक्स्ट देख लेते हैं, अगला देख लेते हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर 32, तो यहां पर कह रहा है head, H E A D, head, head is written as I F B E, I F B E. आपसे पूछ रहा है आयरन को कैसे लिखा जाए, आपसे पूछा गया आयरन को कैसे लिखा जाए। ठीक है, चलिए करिए इस क्वेश्चन का आंसर। सर सीलिंग गलत हो जाए तो उसको बता दीजिए, उसका मजाक मत बनिए। क्या कह रहा है भाई, समझ नहीं आ रही राहुल। झोला छाप डॉक्टर कैसे बने भाई? बहुत सिंपल सा तरीका है, दवाइयाँ ववाइयाँ लेके बैठ जाओ, बन गए झोला छाप डॉक्टर। लेकिन जिस दिन पुलिस आएगी ना, बहुत ही मारेगी। अब तुम खुद ही बताओ, तुम बनने जा रहे हो UPSI, तुम कितना मारोगे झोले छाप डॉक्टर को, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात करें आठ पाँच एक चार, इसकी बात करूं तो नौ छः दो पाँच, आप देखेंगे प्लस वन हो रहा है, सभी में क्या हो रहा है, प्लस वन हो रहा है। तो इसकी बात करिए नौ अट्ठारह पंद्रह चौदह, तो प्लस वन करेंगे दस पे बनेगा, ठीक है। अच्छा अब यहां पर देखिए आयरन, अच्छा आयरन को इस तरह लिखा जाए, सॉरी आयरन को इस तरह लिखा जाए, अच्छा दिया तो गया है ये, तो जे पी एस ओ तो दिया गया है, मैंने देखा नहीं, पूछा किसका, जेन का, तो यहीं पे कर देता हूँ दस एक चौदह और पाँच, तो यहाँ पर हो जाएगा ग्यारह पे के, दो पे बी, पंद्रह पे ओ और छः पे आपका एफ, तो के बी ओ एफ, तो K B O F that means option B. अच्छा मैंने ध्यान नहीं दिया, मैंने जे पी एस ओ वो लिख दिया ऑप्शन में, फिर मैं ध्यान दे रहा हूँ। तो यहाँ पर आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी हो गया, ठीक है। चलिए तो अगला, या फिर अब चलिए टाइम भी हो गया है क्योंकि अगली क्लासेस भी होनी है फिर। तो आज का सेशन अगर आपको अच्छा लगा हो, ठीक है, क्योंकि UPSI 2017 के हमने पेपर्स किए थे, UPSI 2017 वाले हम पेपर सॉल्यूशन यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है, प्रैक्टिस के तौर पर, और अच्छे से आपकी प्रैक्टिस चल रही है, आप भी जानते हैं इस बात को। तो अगर क्लास अच्छी लग रही है तो प्लीज़ क्लास को शेयर करके, वीडियो को लाइक करके, और जितने भी दोस्त नए हैं वो सभी लोग exampur को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ याद रखिएगा बाईस मार्च, बाईस मार्च है ना, बाईस मार्च सुबह ग्यारह बजे, इसको ना भूल जाना, सुबह ग्यारह बजे, बाईस मार्च सुबह ग्यारह बजे आप सभी लोगों के लिए vivek sir एक बहुत ही कहते हैं ना कि क्रांति लेकर के आते हैं। कह रहे हैं कि मेरी जंग, जोर से बोलना, मेरी जंग बाईस मार्च सुबह ग्यारह बजे exampur यूट्यूब चैनल पर। चलिए तो कल मुलाकात होगी, तब तक के लिए take care, bye bye, have a good day, जय हिंद, जय भारत, जय exampur कर, विजय exampur.